धेरे और आत्म विश्वास की कहानी एक छोटी सी चिडिया एक गहरे और हरे भरे जंगल में एक छोटी सी चिडिया रहते थी उसका नाम था मितली मितली हमेशा आस्मान में उड़ने का सपना देखती थी लेकिन उसके छोटे छोटे पंक उसे बड़े उड़ान भड़ने में रुकावट डालते थे जंगल के सभी जानवर उसकी छोटी पंकों पर हसते थे और उसे उड़ने में असमर्थ मानते थे एक दिन जंगल में एक बड़ा तुफान आया सभी जानवर अपने अपने आस्रे में छिप गए लेकिन मितली ने तै किया कि वो अपने आत्म विश्वास और धैरे से इस तुफान का सामना करेगी उसने अपनी छोटी पंकों को फैलाया और उचाई तक उड़ने की कोशिश की पहले कुछ बार तो वो धर्ती पर गिर पड़ी लेकिन उसने हार मानने का नाम नहीं लिया हर बार गिरने के बाद उसने खुद को और महनत की और एक बार फिर कोशिश की अंदेता उसने तुफान के बीच में अपने पंकों को सही तरीके से इस्तिमाल करना सीख लिया उसने धिरे धिरे उचाई प्राप्त की और तुफान की ताकत को मात देते वे सुरक्षित जगाप पर पहुँच गए जब तुफान थम गया तो सभी जानवत मितली की बहुदरी और आत्मिश्वास की तारीफ करने लगे मितली ने साविक कर दिया कि छोटी से चिडिया भी अपने धैर, आत्मिश्वास और मेहनत से बड़े चुनोतियों का सामना कर सकती है इस कहानी से हमें ये सीखने को मिलता है कि किसी भी कठिनाई या बाधा के बावजूद अगर हम आत्मिश्वास और धैरे के साथ प्रयास करते रहें तो हम अपने सपनों को पूरा कर सकते हैं, चाहे हम कितने भी छोटे या कमजोड क्यों न लगे हमारे प्रयास और द्रिड़ता हमें सफलता की उचायों तक ले जा सकते हैं दोस्तों, ऐसा ही हमारे साथ भी होता है क्लासेज में कुछ टॉपर बच्चे होते हैं और कुछ जो फेलवर होते हैं लेकिन ऐसा बात नहीं है कि वो स्कूलिंग या कॉलेज या ग्रेशन करने के बाद भी वो टॉपर ही रहेंगे या फिर वो फेलवर ही रहेंगे जिन्दगी कब किसके साथ बदल जाती है या किसी को नहीं पता इसलिए आप फेलवर भी हैं तो कोई दिक्कत नहीं है अगर आप अपना धैर रे, आत्म विश्वास और अडिग रहते हैं तो आप जिन्दगी में सफलता को प्राप्त जरूर करके रहिएगा धन्यवाद